હલો શુડેન્સ તો વિદ્જ્રસાયનના 5 માં લક્ચેરમાં આજે આપણે ડિસકેશન કર્શું ની तो लास्ट लेक्चेर मां जरीते आपने डिस्केसियन करी के नंस्ट इक्वेशन के नंस्ट नमीकरण छे एवी परिस्तिती मां आपने वाप्री शक्किये के जारे प्रमाणित अवस्थाओ ना होई एकले के सांद्रतानू मुल्य एक शिवाईनू कोई पण होई ए समय जो तमारे कोश नो कोश पोटेंशल शोधू होई तो नंस्ट समीकरण नाव प्योगती ए आपने शोधी शक्किये आजना टोपिक मां आपने वाद करवानी जे के ए नंस्ट समीकरण मां थी आपने संतुलन नचलांकनी किम्मत कई रिते मिलवी शक्किये अवे आपना डेनियल कोश मां दर्शावेली प्रक्रिया छे थती जे जिंक औने कॉपर आयन छे एमा थी जिंक आयने कॉपर थातू मले अवे आ प्रक्रिया दर्म्यान इलेक्ट्रों छे एनो प्रवा अवीरत चालू हो शे औने वॉल्ट मीटर मां आपने रीडिन्ग जोवा मलेशे के लाव परक्रिय हों छे जलैंड प्रक्रिय को नई जड़त्य प्रक्रिय पुर्ण था जबी है ति तुपी सांत्रेता था शे तो यहनी सांत्रेतानों शांत्रेताना मुल्यों जरे अचल मले त्यारे अपने उकह aka शक्ये के आपनी प्रक्रिया पूरुण Yoon थाएगी पण और उन्याु पूर्गामी प्रतिगामी पुल्पट वन्या पीद मआ वसे लिगन स्थकीज ने ये 10 नार आलवू hairstyle युथ अने एज समय वोल्ट मीटर नी अंदर पण आपने शुन्य रिडिंग के वाजन दर्शावशे अने ए समय आपना कोश माथी कोई पण जातनों विद्यूत प्रवापसा थेलो जुवा मलशे ने अपने आपने रेगिलर कोश नी वाद करिये के बैटरीज नी वाद करिये के आपनी बैटरीज है डेड थेगी अथ्वा तो डिस्चाज थेगी तो फरित्य आपने रिचाज करवी पड़े पण आपने रिचाद निये त्यारे रिक्वार्मेंट न थी आपने प्रक्रिया छे संतुलने स्थपाई गई ए पोईंट आपने मुख्य चर्जामा लेवानों छे तो ए समये आपने आपना नंस्तिक वेशनमा आ प्रमाणे नो फेरफार गरी शक्किया यह यह फेरफार शु नो कोश पोटेंशल जीरो थशे एक एक वाद याद राग जो के प्रमाणीत कोश पोटेंशल जे ए अचल किमत छे कोई पन अवस्थामा यह बदला शे नहीं ए आपने कॉपर नने जिंक माटे निवाद करिये जे यह आपने डैनियल कोश दर्शावेलो छे एना माटे प्र 2.303RT छेद मा 2F N बराबर 2 थशेकन के बे एलेक्टर नो फेर फारत आई छे एने गुणा लोग निपजी नी सांतर रेता छेद मा प्रक्रियेक नी सांतर रेता अवे E सेल बराबर 0 छे तो यह थी आपने आखे आखी टर्म ने एक बाजू समिकरण ने एक बाजू राखे और E सेल ने समिकरण नी बीजे बाजू राखे तो आपनू समिकरण के एक आरिते मलशे के कोश पोटेंशल प्रमानित कोश पोटेंशल पराबर 2.303RT छेद मा 2F गुणा लोग ZN2 प्लस नी सांतर रेता छेद मा Cu2 प्लस नी सांतर रेता ZN2 या आपनू निपज नी शांतर रेता छेद मा Cu2 प्लस प्रक्रियक रेता. सत्थे शांतर रेता प्रक्रियक रेता है संतुलन अचलांक केसी तो यहां आपने ZN2 प्लस डिवाइड बाई Cu2 प्लस यहने आपने रिपलेस करी शक्किये केसी थी अने साथे साथे आपने अगाव वाद करी के 2.303RT ना छेदमा F यहनी बराबर थाशे 0.059 तो यहनी किम्मत पण आपने समी करण मा मुक्ता जे आपने जोई शक्ये थी 2.303RT यहना छेदमा F अटला नी किम्मत थाशे 0.059 यहने भाइग्या 2 इलेक्ट्रोन चेदले 2 अने ZN2 प्लस ना छेदमा Cu2 प्लस प्लस पराबर थाशे केसी हवे आपना कोश नो कोश पोटेंचल प्रमाणित कोश पोटेंचल छे 1.1 वोल्ट छे अटले के आँ आखी किम्मत बराबर मलशे आपने 1.1 वोल्ट अने हवे यहां दरेक नंबर्स छे यहने सूत्र नी एक बाचो शिफ्ट करिए अने केसी ने सूत्र नी बिजी तरफ शिफ्ट करिए तो लोग केसी अत्वा तो संतुलन अचलांक नो लोग बराबर आपने मलशे 1.1 वोल्ट चेदमा 0.05 ने बराबर थाशे 37.288 हवे केसी नी किम्मत मिलवा माटे आपने 37.288 नो एंटी लोग लेवो पडशे अने एंटी लोग नी किम्मत आपने यह देखाई जे के 2 गुणा 10 नी 37 घाद हवे केसी नी किम्मत आपेली प्रक्रिया माटे अत्तिशे उची छे एटले के जारे संतुलन स्थपायल वोशे त्यारे जिंक 2 प्लस नी सांद्रता अने कौपर 2 प्लस नी सांद्रता नो गुणोत तर छे ए 2 गुणा 10 नी 37 घाद थशे जे आपने जोईशक किये ची एक अत्तिशे उची किम्मत छे अने ए वो दर्शावे छे के जेडेन 2 प्लस नी सांद्रता छे फ्लस नी Stress boundary माँ Islands Stunde 30 बता रहा छे सांबंजी अवस्था माँ इस्ट आनो फेल फार एकलो बता है हो अध्यवा तो माअ तोहीं कोपर 2 प्लस नी सांद्रता अटली पति वो और छे छे अल्मोस्ट बेनी नजीक पॉँची जेशे यानने ए समय ए सीवतु प्लस नी सांत्रता अटली बती ओची है शे के आपने प्रायोगी क्रिते ही मापीच शक्षू नई तो एक उप्योगा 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 उप्यो सबन्ध और ना पर्थि जे नी किम्मद तमारी पासे नुह होए एनी किम्मद ना होए तो एनी किम्मद आपने तो जो E-cell नी किम्मत न होएly प्रमानित को श्च पोटेंशल न हो तो We incredibly to know women at सांद्रेता छे ये मापी शोक्षो नहीं केम के येनू सांद्रेता नू मुल्य अतिशे हो चुँँए छे तो ऐवी परिस्तिती मा तमें कोश पोटेंशल नी किमत पर थी संतुलन चलांक नी किमत मेलवी शको हवे यहां आपनी पासे छे एक एक एकजांपल जहे आपना इत्यार पॉइंट चरचा करी येन उज एकजांपल छे क्या ये आपनी पासे कोश पोटेंशल छे ये 0.46 छे एना केसी नू मुल्य आपना शोध वानू छे तो सिंपल एकवेशन 0.059 छेदमां 2 गुणा लोग केस येने बराबर थाशे 0.46 तो लोग केसी बराबर 0.46 गुणा बे पाएंगे 0.059 अटले के 15.6 तो एनो एन्टी लोग लेता आपने मल शे 3.92 गुणा 10 नी पंदर का तो अईया पना आपने जोई शक्किया के केसी नू मुल्य आत्ती शे उचू होशे तो एनो मतलबे वो थो यो के निपजी नी सांत्रतानी सर्खामणीमा प्रकृयकृक नी सांत्रता अत्ती शय ओचे ϊँवानी अने ए अपना माडे माप शक्य न थी आटले एनी सांत्रतानू मुल्य शोध्वा माडे आपने आ एक्वेशन नो उप्यो करी शक्या अवे आपनो नेक्स्ट पॉइंट छे विद्यूत्रसायनी कोश अने प्रक्रियानी गिप्स उर्जा एकले के जेम आपने आमना आनी पेलाना एक्वेशन मा एक सबन तायर वो के एनी अंदर संतुलन अने विद्यूत्रसायन वच्चे कनेक्शन अतुँ पॉजरी तायईं विद्यूत्रसायन ऑने थर्मोडाइनिमिक्स के उश मां कती शास्त्रवत्येनों जा बंद आपने तारावा नो छे छेए एक सेकंड मा थेल विज़ूत ये कार्य विद्जूत ये पोटेंशल औने पसार थेल विद्जूत पहर ना गुणा कार बरेबर छेई अटले के अपने वाद करवानी छे गिब्ज मुफ्त शक्ति औने कार्य नी आपने thermodynamics नी अंदर औरडी ये वस्तोषीकी गया के ड्यल्टा जिनी किमत पर सि अपने थयल कार्य अथीआ तो गरवा मावतू कार्य येनी किमत शोती शब्के तो अहिया जे कार्य छे एशे एने आपने विद्यूत कार्य तरीके लेवाणू छे अपने अगावपनि ग्याए प्रमाण बे प्रकारो चे mechanical work अने electrical work अटलेक यांत्रेक कारिया अने विद्यूतिय प्रकार्य यह आपणे सबंद लेए झrate विद्यूतिय कारियो तो जो आपने गेलवे निक कोष्ट माती महत्तम कार्य मिलो वो होई तो विज्यूद भार प्रतिवर्ति रिते पसार करवो जोई है गेलवे निक कोष्ट द्धारा थेल प्रतिवर्ति कार्य यतेनी गिब्स उर्जामा घटड़ा बराबर होई छे आथी धारों के कोष्ट नों EMFE होई अने NF छे एमा पसार थेल विज्यूद भार होई तो डेलटा जी बराबर प्रक्रिया नी गिब्स उर्जाथा छे अने एना माटे सबंतापने मोल छे डेलटा जी बराबर माइनस NFE हवे यहां तमे जोशो के डेलटा जी नी किम्मत धन छे ए समये एनी सामे नी किम्मत छे रोण छे हवे N अटले इलेक्ट्रोन नी संख्या प्रक्रिया दर्मियान प्रांसपर तता इलेक्ट्रोन नी संख्या F શે ફેરેડે છે દર્શાવે છે એક મોલ ઇલેક્ટ્રોનું કુલ વિજબાર એક એલેક્ટ્રોનો વિજબાર એક્ટીવ સાઇક્ટેર છે એક્લે આપણા કોશ પોટેંશલ સાથે લાગું પડે છે તો ડેલ્ટા જેનું મુલ્ય જારે ધના હે ત્યારે કોશ પોટેંશલ નું મુલ્ય રૂણ હે અને ડેલ્ટા જેનું મુલ્ય રૂણ હે ત્યારે કોશ પોટેનું મુલ્ય દાણ મુલ્ય થે આપણે આ સમીકરણ કે ઉષમા ક્શેપક પ્રક્રક્યા દરશાવે તો ઈ સમેએ એ પ્રક્રક્રક્યા માટે નુમુલ્ય ધનુલ્ય દાણ કે ને ડેલ્ટાજી છે માત્રાતમક ઉષમાગતી કીએ ગુણતરમ છે અને તેનું મુલ્ય એન પર આથારિચ છે આથી એક પ્રક્રાગ્ય ઉપર આપણાએ કોંતરાગે કરીએ તો છરવાતમાં જરો ઓઉસથામાતું પ્રક્રામાતું તો એયાં એન બરાબર બે થશે એટલા આપ્ડો એક્વેશન થાએ ડેલ્ટા જીબરાબર મઈનસ બે એફ્ય એજ એજ રીતે તો તુમે આપેલી પ્રક્ર્યાને બંબની કરો એકે સાંદ્રતાઓ આપને ડેબલ કરીએ કે બેમોલ કોપર પ્લસુનું એમે બે મોલર જેડે પ્લસું આને બે મોલ કેર્ફાર કટલો થશે તો તમે ટોટલ પેર્ફાર ગણશેઓ તો ચાર ઇલેક્ટ્ર્ફાર મલે ડેલ્ટા જીબરાબર મલીશે આપણને મઈનીસ પોર એફે તો જીની કેમજે એલેક્ટ્રોણ પર આદારીચે એલેક્ટ્ર્ણના ફેર્ફાર પેર્ફાર પર જારેરે એમજે આપણે પેજ પ્રક્રીયા કર્તી વક્તે સાંરેતાવના મુલ્ય એક લઈએ એક્લેકે જેની સાંરેતા હે એકમજે એવી પ્રિષ્થીતી આપણે પ્રમાણીત વસ્થા તરીકે જાણીયા છીયા અને ઈ સમયે કોષનો પોટેંશ્યલ જે એપ્રમાણીત કોષ્પોંટેશ્યા પોટેશ્યા કેવાઈ કેવાઈકે ઈ સલ બ્રાબર થશે ઈ નોટ સલ તો એવા સમેએ જો તમે ડેલ્ટા જી ની કેમત શોદો તો એ ડેલ્ટા જી ની કેમત થશે પ્રમાણીત ગીબ્જ મુક્ત શક્તી ને પ્રમાણીત ગીબ્જ મુક્ત શક્તી તરીકે ઉળકીએ છીએ તો આ થેગ્યુવ આપણુ ડેલ્ટા અને વત્ચેના સબંદનું સૂત્ર એડલે કે થર્મો ડેલ્ટા ડેલ્ટા કેસ્તી નો સબંદ્ત છે રીતે આપણે સ પ્રમાણીત ગ્જ મુક્ત શક્તી શોધવા માટેનું સમીકરણ છે કે જારે પ્રક્રીયા સંતુલને હશે ત્યારે સંતુલની શાંત્રતાવના મુલ્યો પરથી તમે પ્રમાણીત ગ્જ મુક્ત શક્તી ની કિમત મેલ ભી શક્ષો હવે આજે સમીકરણ છે એમાં થી અ પ્રમાણીત ડેલટા જે ની કિમત મારે શોધવી હોય તો ડેલટા જે પ્રમાણીત ડેલટા જીનું મુલ્ય પ્લોસ ર્ટી એલેણ કે જે આપણા ઇયા સુત્ર જોયું એની કિમત તમે જે ડેલ્ટા જે નોટ કે પ્રમાણીત ગ્જ મુક્ત શક્તી ની કિમત મુકો અને જે એની પેલાનું સુત્ર આપણા જોયું એટલે કે ડેલ્ટા જે બરાબર માઈનસ એને એફ એની કિમત છે તમે આઈયા મુકો તો આ કિમતો મુ એની કિમતો મુકી ને માઈનસ એને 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 કિમતો સૂત્રમાં મુકી ને તમે એને સૂત્રની નંસ્ત એને ને એને કિજ મુકી ને કિલેને કિલ્કી ને કિલેને કરવાની છે ને કિમું હીને વ્ત્યને ને કીમત यानि अथ्वा तो आपना डेनियल कोष नी Gibbs मुक्त शक्ती नी किम्मत डेनियल कोष चे विज्यूत उत्पन करे चे एटला माटे एना कोष पोटेंचिल ना मुल्य धन चे अने उत्पन करे चे एटले के उर्जा मुक्त करे चे अटले अनी Gibbs मुक्त शक्ती नी किम्मत रूण मलशें अहिया सुधीना पॉइंट मा कोई confusion जणाएं तो पूछी लेजो अन्य अहिया आई equations पर थी अलग लग्टाइट ना दाखलावो पूछाए शकें